Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग MCA T20 Super Series की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Northern Strikers versus Southern Hitters के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी विश्वास रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ चंडीगढ़ टी ट्वेंटी कवर करने वाले हैं। इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर India versus West Indies series cover कर रहे हैं, लंका प्रीमियर लीग कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ और भी कई सारे टूर्नामेंट के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे भी आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप लोग को उसी लिंक से जाके telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में बारह बजकर पंद्रह मिनट पर U K M Y S D cricket oval Bangi Malaysia में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो पिच रिपोर्ट देखो, वैसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन कई बार यहाँ पर टीम कोलैप्स भी करवा गई है। पिछली बार यहाँ पर कई बार दो सौ प-, दो सौ के पार आराम से स्कोर बने थे और बन सकते हैं अ, क्योंकि शॉर्ट बाउंड्री रहती है, लेकिन शुरुआत के अंदर यहाँ पर पेसर्स को हेल्प रहती है, तो शुरुआत के अंदर यहाँ पर विकेट्स वगैरह गिरती है, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। बाकी एवरेज 160 के आसपास स्कोर बनना चाहिए। हालांकि कई बार यहाँ पर टीम सौ भी नहीं बना पाती। अ, चेजिंग में यहाँ पर 10 मैचेस खेली गई, जिसमें से 5 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, 5 बार यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती। तो ये आंकड़े तो अभी तक इक्वल ही है, तो टॉस का कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। बाकी एनएस की बात करते हैं तो नॉर्थर्न स्ट्राइकर से 5 मैच खेली है, जहाँ से सिर्फ एक मैच जीती है, 4 मैच वो हारी है, लॉस। ओपनिंग की बात करें तो यहाँ पर जुबेरी जुल्किफ्ले के साथ यहाँ पर अजीब खान ने ओपनिंग करवाया लास्ट मैच के अंदर। देखो जुबेरी जुल्किफ्ले तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे बैटिंग सेक्शन से, लेकिन हमारे लिए ट्रम्प कार्ड कौन है? तो हमारे लिए ट्रम्प कार्ड है यहाँ पर अजीब खान। लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया बंदे ने, सिर्फ 4 रन कर पाया, एक ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट लेस रहे। लेकिन आपको बता दूं बड़ा नाम है यहाँ पर अजीब खान, इन्होंने टी ट्वेंटी के अंदर कई बार यहाँ पर सेंचुरी तक लगा चुके हैं। आ, पिछली टूर्नामेंट के अंदर यहाँ पर देखो आप लोग बैटिंग बॉलिंग दोनों ही से तहलका मचाया हुआ था। तो मैं इनको एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन सजेस्ट करता हूँ। जो लोग रिस्क ले सकते हैं इनको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों ही में आप लोग इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन कर सकते हैं अजब खान को। बाकी एज अ प्लेयर बिल्कुल ड्रॉप मत करना, हालांकि बहुत सारी पब्लिक इनको अवॉइड करेगी, लेकिन ये हमारे लिए आज के दिन के लिए ट्रम्प कार्ड है। बाकी हमारा लक लास्ट मैच के अंदर भी हमारी टीम के अंदर हिस्सा थे, कुछ नहीं किया और वहाँ पे हमको थोड़ा बहुत अपन मतलब हमारी टीम को थोड़ा बहुत नुकसान भी हुए, लेकिन ओवरऑल बड़ा नाम है और ये प्लेयर मेरे लिए ट्रंप कार्ड है। अगर नहीं चला तो फिर हमारा लक है, हमारा नसीब है, बाकी ये चलना चाहिए क्योंकि कंसिस्टेंट प्लेयर है और बैटिंग या तो बॉलिंग से आपको एडवांटेज दे सकता है। मोहम्मद आमिर अजीम जो कि लास्ट मैच के अंदर सत्रह की, इसके पहले दस की, इसके पहले बैटिंग से तो इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं, बाकी बैट बॉलिंग से यहाँ पर दो बार इन्होंने एक एक विकेट निकाली है। ट्राई कर सकते हैं क्योंकि इनको बहुत सारी पब्लिक कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकती है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से आमिर अजीम की जगह पर अजीब खान को ले सकते हैं। मोहसिन जमन पिछली तीनों मैच के अंदर हमारा हिस्सा, हमारी टीम का हिस्सा है और आगे भी हम लोग इनको लेके जाएंगे। हालांकि एक्सेप्टेशन मुझे इनसे बैटिंग से थी, लेकिन ये विकेट निकाल रहे हैं, तो एज अ प्लेयर ऐसे हम लोग इनको लेके जाएंगे। अहमद आरिफ सलमान की बात करूँ तो इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा, बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड अच्छे है, लेकिन पिछली टूर्नामेंट के अंदर, ये टूर्नामेंट के अंदर कुछ खास लेने का नहीं है, तो इनको अभी के लिए मैं रिस्की मानता हूँ। बाकी वान मोहम्मद विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, अगर कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई कर सकते हैं। ओवरऑल इनका भी इस टूर्नामेंट के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। हालांकि शुरुआत की दो या तीन मैच के अंदर बंदे ने ओपनिंग करवाया, लास्ट दोनों मैच के अंदर काफ़ी नीचे खेल रहे हैं। फिर बात आती है ऐसे मोहम्मद फैजल की। पहली मैच के अंदर हमारी टीम का हिस्सा नहीं थे, वहाँ पर इन्होंने दो विकेट निकाली। लास्ट मैच के अंदर हमने टीम ने लिया तो इन्होंने ओवर्स ही नहीं करवाई। भाई <laughs> क्या हो रहा है हमारे साथ, मतलब ये, ये एज अ प्लेयर देखो, इससे पहले भी टूर्नामेंट अगर आप लोग देखोगे तो वहाँ पर भी कंसिस्टेंट विकेट्स निकाली है। इवन यहाँ पर देखो ओवर्स के साथ साथ यहाँ पर विकेट भी निकाल रहे हैं और बैटिंग से बैटिंग से कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन अगर ओवर्स करवाएंगे तो विकेट पक्का निकालेंगे। ध्यान में रखिएगा इनको, हो सके तो अपनी टीम का हिस्सा जरूर बनाइएगा। सैफ की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, हालांकि अगर कोई चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा क्योंकि सैफ कंसिस्टेंट नहीं है इतने। हालांकि तीन बार विकेट निकाली है और दो बार बैटिंग से परफॉर्मेंस दी है और दो बार यहाँ पर विकेट लेस रहे हैं। सैदुल इद्रोस एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन एक बार फिर से सजेस्टेबल है, डेफिनेटली हम लोग इनको एज अ प्लेयर भी लेके जाएंगे, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी करेंगे। अहमद अकबल अली अहमद अकमल अली बिन जैनल की बात करें तो इनको डेफिनेटली लेके जाइएगा, विकेट टेकर गेंदबाज है, हर एक मैच के अंदर आपको बॉलिंग से विकेट लेता हुआ नजर आएगा। इनके अलावा ऐसे नवीद अहमद कंसिस्टेंट नहीं है, तीन विकेट यहाँ पर एक विकेट और बाकी ज़्यादातर यहाँ पर विकेटलेस। इवन लास्ट मैच के अंदर तो ओवर्स भी नहीं करवाई थी, हालांकि ओवर्स करवा सकते हैं, ध्यान में रख सकते हैं, रिस्क के तौर पर ट्राई करोगे। स्टार्टिंग में और डेथ में टी सेफ एस एस इद्रुस यहाँ पर स्टार्टिंग में भी आएंगे, डेथ में भी आएंगे। बाकी तो बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। साउथर्न हीटर्स की बात करते हैं जो कि पाँच मैच खेली है, तीन मैच जीती है, दो मैच हारी है। ओपनिंग में यहाँ पर सैयद अजीज विकेट कीपिंग सेक्शन से सीधी पे गए, इनको तो लेके भी जाना है, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो आप लोग। विजय उन्नी डिफॉल्ट कैप्टन की चॉइस है, सबके कप्तान रहेंगे और हमारी टीम के भी कप्तान यहाँ पर विजय उन्नी रहेंगे। लगभग लगभग पिछली सारी मैच के अंदर हमारी कप्तानी है इस टूर्नामेंट के अंदर और आगे भी हम लोग इनको कप्तानी ही करेंगे। हसनैन अहमद ने लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट निकाली, बाईस रन किए। बाकी कंसिस्टेंट नहीं है, आप लोग चाहो तो इनको लेके जा सकते हैं, रेगुलर ओवर्स करवाएगा या नहीं करवाएगा कंफर्म नहीं कह सकते।
बाकी बैटिंग से भी लास्ट मैच के अंदर बाईस रन जरूर किया था, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। इमाद खान, सईद इस्माइल खान, देखो इमाद खान ने तो यहाँ पर एक बार पचास किए थे, तो रिस्क लेना चाहो तो जीएल में ट्राई करिएगा। बाकी शायद इस्माइल ओके ओके रहेंगी, इनको आप लोग जीएल में ट्राई करो तभी बेहतर है। आरिफ जमालुद्दीन की बात करूँ तो देखो ये ना कंसिस्टेंट यहाँ पर ओपनर बल्लेबाज है और इनको काफ़ी नीचे भेजा जा रहा है, इसीलिए मुझे अभी इनसे बैटिंग से कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं है। हाँ, अगर एक चीज़ हो सकती, इनको ओपनिंग में या वन डाउन में खेलने का मौका मिल गया तो जमालुद्दीन एक बड़ा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। 86 मैच के अंदर करीबन उनतीस की वजह से सत्रह सौ से ज़्यादा रन है। पिछली टूर्नामेंट के अंदर पर सिक्सटी वन, चौंतीस और उनचालीस जैसे स्कोर भी किए थे, भरोसा पूरा कर सकते हैं आप पर। जैसे ऊपर नॉर्थर्न स्ट्राइकर से मैंने अजब खान के बारे में बताया, वैसे ही यहाँ पर साले सेडमैन। देखो साले सेडमैन की बात करो तो ये ज़्यादातर यहाँ पर वन डाउन चौथे नंबर पर बैटिंग करवाते हैं, यहाँ पर बैटिंग से तो काफ़ी नीचे आते हैं। अभी देखो दोनों ही मैच के अंदर बंदे ने ओवर्स करवाए और दबा के पिटवाए। यहाँ पर पहली मैच के अंदर भी ज़्यादा रन थे और दूसरी मैच के अंदर I think दो दो ओवर्स के अंदर थर्टी प्लस रन दिए उन्होंने। बाकी इनसे मुझे हमेशा उम्मीद रहती है, मैं शायद इनको एक बार फिर से लेके जा सकता हूँ। देखो इनको लेके जाना खतरे से खाली नहीं, लेकिन ये बंदा जब मूड में होता है तब यहाँ पर बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देता है, ध्यान में रखिएगा इनको। इवन ग्रैंड लीग जैसी एक आधी टीम के अंदर इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, हालांकि बहुत ज़्यादा रिस्की है, लेकिन अगर ये बंदा अपने मूड का मतलब अपने दिन रहा, इसका दिन रहा, तो I think इससे ज़्यादा पॉइंट्स कोई नहीं दे सकेगा। बाकी ऐसे रहीम खान मलिक लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, इसके पहले तीन मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहे, भरोसा कर सकते हैं, लेके जा सकते हैं। उस्मान अली ओके ओके रहेंगे, जीएल में ट्राई करोगे। Rizwan Haider very important pick, even मैंने शुरू से लेकर आखिरी तक अभी तक इनको हमें हर एक मैच के अंदर कप्तान वाइस कप्तान मेंशन किया है रिजवान हैदर को, आगे भी हम लोग करके जाएंगे। किशन कुमार ने लास्ट मैच के अंदर चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाई, आगे ये पूरी ओवर्स करवाएंगे या नहीं करवाएंगे कंफर्म नहीं है। देखो पहली मैच के अंदर चार ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, विकेट निकाली थी, फिर दो मैच के अंदर यहाँ पर कुछ खास नहीं किया। तो अगर कोई चॉइस हमें तो ट्राई कर सकते हैं, वैसे विकेट टेकर गेंदबाज है, भरोसा कर सकते हैं यहाँ पर किशन कुमार के ऊपर। स्टार्टिंग में यहाँ पर रिजवान हैदर के साथ विजय उन्नी, डेथ ओवर्स में यहाँ पर हैदर के साथ यहाँ पर हसनैन अहमद डेथ में डालेंगे, और बाकी तो बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टार्ट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे। तो जल्दी से टेलीग्राम को भी ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकते हैं, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से सैयद अजीज़ हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग वान मोहम्मद को, ये हो यहाँ पर वान मोहम्मद को लेके जाने का लगभग कोई मतलब बनता नहीं है, बहुत ज़्यादा रिस्की रहेंगे। बैटिंग सेक्शन की बात करो तो यहाँ पर मोहम्मद आमिर अजीम और जुबैदी जुल्किफले हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग चाहो तो देखो बहुत ज़्यादा रिस्की है, लेकिन आरिफ जमालुद्दीन अगर टॉप में खेलने के लिए आए या तो फिर ऐसे ओपनिंग या वन डाउन खेलने के लिए आए तो मतलब तीस चालीस या फिर चालीस पचास रन कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर अहमद अकमल अली बिन जैनल, इनके साथ यहाँ पर साले सेडमैन जो कि बहुत बड़ा रिस्क है, आप लोग चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं। और मोहसिन जमन को लिया है, ये भी एक रिस्की पिक है। बाकी आप लोग एन अहमद को भी ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर रिजवान हैदर है, रहीम खान मलिक है, सैयद एजत इदरूस है, इनके अलावा ऐसे विजय उन्नी, और एक रिस्क मैंने लिया पर अजेब खान के ऊपर। आप लोग चाहो तो इनको भी ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन मेरा इरादा कुछ अलग ही है।
कप्तान की बात करते हैं यहाँ पर, तो कप्तान के लिए हमारे विजय उन्नी रहेंगे हमारे कप्तान। वाइस कैप्टन मैंने अजय खान को किया है, जो कि बहुत बड़ा रिस्क है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहो तो यहाँ पर सैयद अजद इदरूस को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, यहाँ पर जुबैदी जुल्किफले को कर सकते हैं, आमिर अजीम को कर सकते हैं। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह देखने को मिल सकते हैं। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको telegram channel पर मिलेगी, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपको करना क्या है, आपको पूरा वीडियो अच्छे से देखना है। देखो कुछ बदलाव मैंने यहाँ पर किए, कुछ रिस्क मैंने यहाँ पर लिए, तो आप लोग अच्छे से स्टडी करोगे, अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करोगे तभी आप लोग जा सकते हैं, क्योंकि मैंने जो रिस्क लिए आप लोग चाहो तो यहाँ पर सेफ भी जा सकते हो, वो भी ऑप्शंस मैंने आपको दे दिए। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी टीम बना सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।